हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ besan ka dhokla. besan ka dhokla कई लोग बहुत ही ज़्यादा अलग तरीके से बनाना बताते हैं। मैं आज आपको बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीके से इस ढोकले को बनाना बताऊंगी, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, इसके आप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो चलिए हम besan ka dhokla बनाना शुरू करते हैं। besan ka dhokla बनाने के लिए यहाँ पे हमने ले लिया एक कप बेसन। यहाँ पे हमने नॉर्मली बेसन लिया है, जो हमारे घर पे होता है वही हमने लिया है। इसको हमने चाल कर ले लिया है। तो चलिए हम ढोकले के लिए बैटर बनाकर तैयार कर लेते हैं। उसके लिए यहाँ पे हमने ले लिया एक बाउल, इसमें हम डाल देंगे बेसन को। देखिए यहाँ पे हमने बेसन को इसमें डाल दिया है। आप इसका मेजरमेंट कप या कटोरी से भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे हमने एक कप बेसन इसमें डाल दिया है। अब हम इसमें कलर के लिए डालेंगे एक पिंच हल्दी, इससे ज़्यादा हम नहीं डालेंगे। हल्दी डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। देखिए यहाँ पे हमने नमक इसमें डाल दिया है। अब यहाँ पे जिस कप से हमने बेसन लिया है उसी कप से यहाँ पे हम लेंगे आधा कप दही। यहाँ पे हमने फ्रेश दही लिया है। देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे हमने आधा कप दही ले लिया है। अब यहाँ पे हम आधा कप पानी डालेंगे। अब यहाँ पे हमारा टोटल एक कप पानी और दही हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच बेकिंग पाउडर। देखिए यहाँ पे आधी चम्मच बेकिंग पाउडर हमने इसमें डाल दिया है। अब यहाँ पे हमने जो दही और पानी को मिक्स किया था उसको हम इस तरह से थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और बैटर को बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे हमने ढोकले के लिए बैटर बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसको ढक देंगे और बीस मिनट के लिए इसको फूलने देंगे। देखिए यहाँ पे हमें बैटर को रखे बीस मिनट हो चुके हैं। अब यहाँ पे हमने ले लिया एक भगोना, इसमें हमने डाल दिया एक स्टैंड। अब हम इसमें डाल देंगे एक गिलास पानी। पानी डालने के बाद हम गंज को इस तरह से ढक देंगे ताकि इसमें अच्छी तरह से भाप बनकर तैयार हो जाए। तो चलिए अब हम चलते हैं बैटर की तरफ। देखिए यहाँ पर हमें बैटर अच्छी तरह से फूलकर तैयार हो चुका है। अब हम इसको एक बार और इसी तरह से मिला लेंगे। देखिए यहाँ पे हमने बैटर को एक बार इस तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच मीठा सोडा। अगर आपके पास मीठा सोडा नहीं है तो आप इसकी जगह एक इनो का शीशे भी डाल सकते हैं, लेकिन कई लोग के पास इनो नहीं होता है, इसलिए मैं यहाँ पे आपको मीठा सोडा और बेकिंग सोडा से इस ढोकले को बनाना बताने वाली हूँ। अब हम इसको एक ही डायरेक्शन में इस तरह से मिलाते जाएंगे। अब यहाँ पे हम बैटर को रख देंगे साइड में। अब यहाँ पे हमने ले लिया एक पतीला, इसमें हमने डाल दिया एक टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को हम पतीले में अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे ताकि हमारा ढोकला निकालने में आसानी हो। देखिए यहाँ पे हमने पतीले को अच्छी तरह से ऑयल से अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया है। अब यहाँ पे हमने जो बैटर बना के रखा उसको हम इस तरह से डाल देंगे। देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे हमने बैटर इस तरह से डाल दिया है। बैटर को हम हल्के हाथ से एक बार इस तरह से डिप कर देंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं ढोकले को पकाने की प्रोसेस में। यहाँ पे हमने भगोने में पानी रखा था। देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि इसमें अच्छी तरह से हीट बनकर तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पे हम ढोकले वाले बर्तन को इस तरह से रख देंगे। देखिए यहाँ पे हमने ढोकले वाले बर्तन को इसमें अच्छी तरह से रख दिया है। अब यहाँ पे हम इसको कवर कर देंगे और लगभग बीस मिनट के लिए इसी तरह से इसको पकने देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई रखेंगे और हाई फ्लेम में हम इसको बीस मिनट के लिए पकने देंगे।
देखिए यहाँ पे हमारे पंद्रह मिनट हो चुकी हैं। तो चलिए मैं आपको ढोकले को चेक करके दिखा देती हूँ। देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे हमारा ढोकला अच्छी तरह से पककर तैयार हो चुका है। यहाँ पे मैंने नाइफ़ की मदद से आपको चेक करके दिखा दिया है, एकदम क्लीन यहाँ पे हमारी नाइफ़ निकली है। अब यहाँ पे हम ढोकले को इस तरह से निकाल लेंगे। देखिए यहाँ पे हमने ढोकले को इस तरह से निकाल लिया है। अब हम इसको पाँच मिनट के लिए इसी तरह से ठंडा होने देंगे, उसके बाद आगे की प्रोसेस करेंगे। देखिए यहाँ पे हमने पाँच मिनट के लिए ढोकले को ठंडा होने के लिए रखा था। यहाँ पे हमारा ढोकला अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। अब यहाँ पे हम ढोकले को निकाल लेंगे। सबसे पहले हम नाइफ़ की मदद से इस तरह से किनारे को प्रेस कर देंगे। देखिए यहाँ पे हमने इसको अच्छी तरह से प्रेस कर दिया है। अब यहाँ पे हम इस तरह से एक प्लेट लेंगे और उसको इस तरह से उल्टा कर देंगे और हल्का सा इस तरह से डिप कर देंगे। देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे हमारा कितना ज़्यादा अच्छा ढोकला बनकर तैयार हो चुका है। इसमें कितने अच्छे बबल्स आए हैं, एकदम जालीदार हमारा ढोकला जो है बनकर तैयार हो चुका है। अब इस ढोकले को हम इसी तरह से रख देंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं ढोकले के लिए तड़का बनाने की प्रोसेस में। ढोकले के लिए तड़का बनाने के लिए यहाँ पे हमने रख दिया तड़का पैन। इसमें हमने डाल दिया एक चम्मच ऑयल। ऑयल को हम गर्म कर लेंगे। देखिए यहाँ पे हमारा ऑयल जो है गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच सरसों। देखिए यहाँ पे हमने सरसों डाल दी है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। जीरा को हम थोड़ी तड़कने देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे आठ से दस कड़ी पत्ते। कड़ी पत्ते डालने के बाद हम इसमें डालेंगे चार से पाँच हरी मिर्च। इसको हमने इस तरह से कट कर लिया है। देखिए यहाँ पे हमने हरी मिर्च डाल दी है। अब यहाँ पे हम ढोकले को चटपटा बनाने वाले हैं और हल्का सा मीठा बनाने वाले हैं, इसलिए अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून चीनी। देखिए यहाँ पे हमने चीनी इसमें डाल दी है। अब हम इसमें डालेंगे एक गिलास पानी। देखिए यहाँ पे हमने एक गिलास पानी इसमें डाल दिया है। अब यहाँ पे हमने ले लिया है आधा नींबू। आधा नींबू का रस हम इसमें डाल देंगे ताकि हमारा ढोकला एकदम खट्टा मीठा लगे। देखिए इस तरह से हम नींबू का रस इसमें डाल देंगे। अब हम तड़के में उबाल आने देंगे। देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे हमारे तड़के वाले पानी में अच्छी तरह से उबाल आ चुकी है। अब हम इसको गर्मा गर्म डाल देंगे सीधे ढोकले के ऊपर। देखिए इस तरह से हम इसमें डाल देंगे। देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे हमारा ढोकला एकदम स्पंजी जो है बनकर तैयार हुआ है। अगर हम इस तरह से तड़का वाला पानी डालेंगे तो हमारा ढोकला खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। ढोकले को और भी ज़्यादा अच्छा देखने के लिए अब हम इसमें डालेंगे फ्रेश नारियल। इसको हमने इस तरह से क्रश कर लिया है। फ्रेश नारियल अगर आपके पास है तो आप डालिए, वरना स्किप कर दीजिएगा। नारियल डालने से हमारा ढोकला दिखने में अच्छा लगता है, साथ ही खाने में भी टेस्टी लगता है। देखिए यहाँ पे हमने नारियल से इस तरह से गार्निश कर दिया है। यहाँ पे हमारा ढोकला दिखने में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, इससे ज़्यादा खाने में भी टेस्टी लगेगा।